हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Notebook IAS की आर ओ आर ओ की क्रैश कोर्स कोर्स की क्लास में। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पोषक तत्वों के बारे में। तो इंसान के लिए पोषक तत्वों की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ती होगी? क्योंकि देखिए, कोई भी इंसान है जिसकी पूरी बॉडी किससे बनी हुई है? कोशिकाओं से बनी हुई है। हम पहले ही पढ़ चुके हैं बायोलॉजी की जब हमने स्टार्टिंग करी थी कि कोशिकाएँ क्या होती हैं, किसी भी जीवधारी के लिए उसकी फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट के तौर पे काम करती है। पूरी बॉडी मतलब ये हुआ कुल मिलाकर के कि पूरा जो शरीर है जीवधारी का वो कोशिकाओं से बना हुआ है और कोशिका में ही सारी क्रियाएं होती हैं जो भी जीवधारी करता है, मुख्य रूप से एनर्जी को प्राप्त करने का काम वहीं से होता है। अब कोशिका बनने के लिए और कोशिका के सुचारू रूप से काम करने के लिए, या बृहद लेवल पर कहें तो इसको इस तरीके से कह सकते हैं कि पूरे जीव के शरीर को सुचारू रूप से काम करने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। अब इनमें से कुछ जो चीज़ें होती हैं वो ऊर्जा प्रदान करने के काम में आती हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बॉडी के स्ट्रक्चर को बनाने के काम में आती है, कोशिका निर्माण में सहायता करती हैं, जैसे कि प्रोटीन। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो अगर किसी कोशिका को धक्का लगे, चोट लगे, तो उस चोट को एब्जॉर्ब करने के काम में आती हैं, जैसे कि वसा। लेकिन वसा का काम एक और है कि अगर मान लीजिए शरीर में कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाए तो फिर वसा का इस्तेमाल शरीर हमारा किसके लिए करता है? ऊर्जा उत्पादन के लिए कर लेता है। तो इस तरीके से वसा क्या है, एक तो हमारी बॉडी से ऊर्जा के बाहर की तरफ जो ऊर्जा निकलती है या ऊर्जा का ह्रास जो होता है उसको रोकने के काम में आती है। दूसरी बात, अगर कोई चोट लगती है तो अंगों को उस चोट से बचाने के लिए एक लेयर के रूप में काम करता है। और तीसरी बात, अगर एनर्जी की जरूरत अगर कभी पड़ रही है बॉडी को तो वो एनर्जी प्रोवाइड कराने का भी काम वसा करता है। कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका एनर्जी उत्पादन या निर्माण से कोई ताल्लुक नहीं होता है, लेकिन उनका ताल्लुक होता है कि अगर कोई मान लीजिए फंक्शनिंग चल रही है, हमारे बॉडी का काम चल रहा है, उस काम में अगर कोई रुकावट आती है तो उस काम को कैसे सुचारू पूर्वक चलाया जाए, मतलब प्रॉपर तरीके से। जैसे मान लीजिए एक साइकिल है, अगर उसकी चेन टूट जाएगी तो साइकिल नहीं चलेगी। साइकिल अभी भी साइकिल ही है, लेकिन अब साइकिल को चलाया नहीं जा सकता है। वैसे ही करके हमारी बॉडी में कहीं कोई भी अगर दिक्कत आती है तो उसकी वजह से फंक्शनिंग में गड़बड़ी हो जाती है, या कहिए कि एक तरह की बीमारी उत्पन्न हो जाती है। तो उस तरह की चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए हमारी बॉडी में क्या होता है, विटामिन्स की जरूरत पड़ती है, कुछ मिनरल्स की जरूरत पड़ती है। उसके अलावा क्योंकि अब यहाँ पे कोई ट्रक ट्रैक्टर इस तरह का सिस्टम तो है नहीं, सभी चीज़ें घुल करके एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचती है, मतलब रक्त के द्वारा इनका प्रवाह एक जगह से दूसरी जगह पे होता है। रक्त कैसा है, तरल संयोजी ऊतक है, हम ऑलरेडी इस बारे में पढ़ चुके हैं। अब देखिए यहाँ से बात स्टार्ट होती है कि जो इन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, विटामिन्स हो गया, वसा हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, इनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए जरूरत पड़ेगी हमको जल की। तो जल भी एक कंपोनेंट होता है। इसके अलावा हमारी बॉडी में हमारी आंतों के साथ खाना पीना चिपकने का एक डर रहता है, जिसकी वजह से पाचन क्रिया क्या हो जाएगी, जब पेट की दीवारों के साथ कुछ चीज़ें चिपक जाएंगी तो उसके साथ पाचन क्रिया भी धीरे धीरे हमारी कम होती चली जाएगी। तो पाचन क्रिया को सुचारू रूप से चलाने के लिए, अवशोषण क्षमता से सुचारू रूप से काम करती रहे, इसके लिए कि हमें चाहिए फाइबर, जिनको डाइटरी फाइबर या रेसे कहते हैं, खाद्य रेसे कहते हैं। इनका काम पोषण से संबंधित नहीं है एक्चुअली, लेकिन ये क्या करते हैं, पेट की सफाई करते हैं और उसकी वजह से हमारा जो पाचन है वो लगातार बना रहता है और बॉडी इस तरह से क्या करती है, वो सुचारू रूप से काम करती रहती है। तो इस तरह से इन सातों आठों चीजों को मिला करके कहा जाता है पोषक तत्व। कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन, वसा या मिनरल्स, विटामिन्स, इन सभी चीजों को मिश्रित रूप से पोषक तत्व कहा जाता है। और पोषण का मतलब होता है किसी जीवधारी द्वारा अपने जीवन को चलाने के लिए आवश्यक चीजों को ग्रहण करना, अवशोषित करना ही क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। तो हम यहाँ स्टार्ट करेंगे पोषक तत्वों के बारे में। जैसे हम यहाँ पे पढ़ेंगे विटामिन के बारे में। तो विटामिन एक्चुअली है क्या, उसके बारे में बात करते हैं। तो विटामिन की खोज फंक नाम के एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने विटामिन की खोज की थी। और विटामिन क्या है, जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं, बहुत ही कॉम्प्लेक्स लेवल के होते हैं और अब तक 20 प्रकार के विटामिन ज्ञात हो चुके हैं, जिनकी कुल दो श्रेणियां हैं। दो श्रेणी हमने डिसाइड करी है कि कोई विटामिन पानी में घुलती है या कोई विटामिन वसा में घुलती है। और इस आधार पर हम देखेंगे कि जो जल में घुलनशील विटामिन है वो विटामिन बी और सी है। बी सी को छोड़ने के बाद जितनी भी विटामिन हैं उनको सबको हम कह देते हैं वसा में घुलनशील विटामिन, जैसे विटामिन ए हो गया, डी हो गया, ई हो गया, के हो गया। हमको इस तरीके से पढ़ने की क्यों जरूरत पड़ती है? एग्जाम में कई बार वो क्या कर देता है, ऑड और इवन लिस्ट छांटने के लिए बोलता है, बोलेगा निम्न में से कौन सी एक विटामिन जल में घुलनशील नहीं है, या निम्न में से कौन सी एक विटामिन या कौन सा पेयर विटामिन का जल में घुल सकता है या वसा में घुल सकता है। वो पेयर दे देगा, ऑप्शन ए बना के दे देगा, मान लीजिए vitamin A, B, vitamin K, vitamin D, इस तरीके से आपके साथ कुछ बना के दे देगा और उस पेयर में से आपको सही छांटना है। तो हमको ये भी, तो अब मोटा मोटी इसको ऐसे याद रखिएगा कि बीसी विटामिन जो है वो कहाँ पे घुलनशील है, जल में है। इनके अलावा जो भी वो नाम देगा सब आप याद रखिएगा किसमें है, वसा में घुलनशील होते हैं। आगे हम बात करेंगे तो देखिए अब विटामिन के स्रोत, कार्य और प्रभाव के बारे में अगर हम बात करें, क्योंकि देखिए क्वेश्चन यहां से भी बनता है, पहले विटामिनों के नाम के बारे में बनता है, विटामिन के क्या-क्या स्रोत हैं, इनसे भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। आप देखते होंगे पुराने पेपर जब हम एनालाइज करेंगे और आप भी कर रहे होंगे लगातार, क्योंकि परीक्षा नज़दीक ही है, तो इस टाइम पे आप देखेंगे इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन सोर्स से भी आते हैं, कार्य क्या-क्या है उनसे भी आते हैं और इनके इफेक्ट क्या पड़ते हैं बॉडी पर। अगर मान लीजिए कोई विटामिन की कमी हो जाए तो उसका शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उससे रिलेटेड भी प्रश्न आते हैं। विटामिन जैसे विटामिन ए है, लेकिन जब हम विटामिन बी की बात करेंगे तो एक्चुअली विटामिन बी कोई एक विटामिन नहीं है, बल्कि बी कॉम्प्लेक्स उसको कहा जाता है। उसमें 10 से 12 विटामिनों का एक ग्रुप है पूरा का पूरा, उसको विटामिन बी ग्रुप या के, केवल विटामिन बी कह देते हैं। तो हम यहाँ पे अलग-अलग पढ़ेंगे क्योंकि अलग-अलग भी क्वेश्चन पूछे हैं यहाँ पे। तो देखिए फॉलेट भी कह सकते हैं, फॉलिक एसिड भी कह सकते हैं। विटामिन बी नाइन की अगर हम बात करें तो कई बार देखिए क्या पूछा जाता है, इनके जो रासायनिक नाम है वो भी पूछ लिए जाते हैं कि एक्चुअली विटामिन बी नाइन जिसको आप कह रहे हैं उसका नाम क्या है। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना होगा। इसके सोर्स हैं हरी पत्तेदार सब्जियां, जब भी विटामिन ए बी की बात आएगी तो हरी सब्जियों की बात आएगी। फल है या ऑर्गन मीट है जैसे लीवर हो गया या किसी की किडनी हो गया, इस तरह की चीज़ें। और समृद्ध अनाज हैं जैसे जिनमें मतलब छिलका पाया जाता है, गेहूं हो गया, जौ हो गया, इनके छिलके समेत, तो छिलकों में ये पाया जाता है। इसके काम क्या है भाई, ये आरबीसी जो होती है उनके परिपक्व होने में ये हेल्प करता है, और ये पायरिडीन, प्यूरिन और मैथियो सॉरी मैथेडोनिन का संश्लेषण करता है। और भ्रूण, भ्रूण मतलब जो बच्चा अभी पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ है माँ के गर्भ में, उसको भ्रूण कहा जाता है। तो भ्रूण के तंत्रिका तंत्र का ये विकास करता है। तंत्रिका तंत्र से ही तो हमको ये पता चलता है, रिफ्लेक्स रिएक्शंस जितनी होती हैं हम आंखों से देख पा रहे हैं, ये जो देखना है ये भी तंत्रिका तंत्र की वजह से, हम जो सुन पा रहे हैं ये भी तंत्रिका तंत्र की वजह से ही है। कांटा चुभ जाता है तो हम ये महसूस कर पाते हैं, कहीं कोई लग जाती है, चोट लग जाती है, वो भी तंत्रिका तंत्र की ही वजह से। तो ये कम्युनिकेशन सिस्टम होता है पूरे शरीर का, तो वो कम्युनिकेशन सिस्टम को भी ये डेवलप करने में कौन सी विटामिन बी नाइन काम में आती है। अब मान लीजिए अगर विटामिन बी नाइन नहीं रहेगा तो ये जितने भी काम हो रहे हैं वो सब काम होना बंद हो जाएंगे या रुक जाएंगे या कम हो जाएंगे। तो अब इसके प्रभाव क्या पड़ेंगे इसकी कमी से, मेगा लोब्लास्टिक रोग हो जाता है, एनीमिया हो जाता है। एनीमिया मतलब खून की कमी। अब खून की कमी क्यों हो रही है भाई? आरबीसी को क्या कर रहा था, डेवलप होने में हेल्प कर रहा था कि नहीं कर रहा था? अगर आरबीसी डेवलप नहीं होगा तो जाहिर सी बात है खून की कमी हो जाएगी। न्यूरल ट्यूब जन्म दोष। अब न्यूरल न्यूरल ट्यूब मतलब समझ गए ना, तंत्रिका तंत्र की बात, प्रॉपर तरीके से बॉडी में कम्युनिकेशन नहीं होगा और प्रॉपर तरीके से अगर हाथ पैर अगर दिमाग के साथ कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे तो या तो बच्चे को चलने में दिक्कत रहेगी, हाथ पैर उसके प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेंगे, ऑटिज्म का शिकार बच्चा हो सकता है। इस तरह की बहुत सारी न्यूरल प्रॉब्लम्स उसके साथ हो सकती हैं। और क्या हो सकता है, भ्रम की बीमारी भी हो सकती है। भ्रम में क्या होता है कि वो जो चीज़ें रियल में नहीं होती हैं उन चीज़ों को भी हमारा दिमाग विजुअलाइज करने लग जाता है, हमको ऐसा लगता है कि सच में इस तरह की कोई चीज़ हमारे सामने और असल में वो नहीं होती है। दृश्य भ्रम भी हो सकता है, कई बार श्रवण भ्रम हो सकता है, कई बार हमको क्या लगता है कोई हमारे पीछे चल रहा है, हमको ऐसी आवाज़ आती है लगातार, हम और हम एक डर के साए में रहते हैं। इस तरह की चीज़ें, बाइपोलर डिसऑर्डर भी इससे हो सकता है। दिमाग का जो प्रॉपर फंक्शनिंग है वो खत्म हो जाएगा, वजह कि जो तंत्रिका तंत्र है उसका डेवलपमेंट उस तरीके से नहीं हो पाएगा। अगली विटामिन के हम बारे में बात करें तो इसको हम नियासिन के नाम से जानते हैं। नियासिन को ही निकोटिनिक एसिड भी कहते हैं या इसको निकोटिनीमाइड भी कहते हैं, और नॉर्मल इसका नाम लें तो ये विटामिन बी थ्री है। तो इनके नाम भी आपको पता रहे, ज़्यादा अच्छा है। इसका स्रोत क्या है, जिगर है, लीवर, लीवर इसका स्रोत है। लाल मांस, रेड मीट, मछली या फिर मुर्गी की बात करें, फली वाली जितनी भी सब्जियां हैं वो भी इसका सही है। साबुत अनाज जैसे गला करके खाते हैं, मक्के के भुट्टे हो गए या फिर जौ वगैरह का जो हम खाते हैं वो सारी चीज़ें, या समृद्ध अनाज हैं या फिर ब्रेड है, ये सभी इसके क्या है, विटामिन बी थ्री के स्रोत हैं। इसका काम क्या है, ये ऑक्सीकरण प्रतिक्रियाएं करता है और कार्बोहाइड्रेट और कोशिका उपापचय में हेल्प करता है।
अब इससे क्या होगा, कोशिका पूरी तरह से फंक्शन कर सके उस काम को करता है, और कार्बोहाइड्रेट का डिहाइड्रेशन हो, सॉरी कार्बोहाइड्रेट का पाचन हो सके उसके लिए काम करता है। तो अब इसकी कमी से फिर क्या क्या हो जाएंगे, जो भी ये कार्य हैं इनमें सब में दिक्कत आएगी, तो बॉडी में फिर कुछ ना कुछ डिसफंक्शन होगा। कमी से क्या हो जाएगा, पेलाग्रा हो जाएगा, मतलब जिल्द की सूजन हो जाएगी, ग्लोसिटिस हो जाएगा, और आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की शिथिलता हो जाएगी, प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा, आपका जो रिफ्लेक्स टाइम है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, मतलब किसी काम को सोचने समझने या करने में जो फास्टनेस बॉडी दिखाती है वो क्या हो जाएगी, थोड़ी थोड़ी स्लो होती चली जाएगी, शरीर कम काम करेगा, उस तरह से फास्ट काम नहीं कर पाएगा। और विषाक्तता भी हो सकती है इससे, निस्तब्धता भी हो सकती है। जैसे देखा होगा आपने कई बार एकदम हम खड़े रह जाते हैं, जैसे कोई एकदम से घटना होती है तो बहुत सारे लोग भाग जाते हैं और बहुत सारे लोग एकदम से वहीं स्टैचू बने रह जाते हैं कि क्या करें। इस तरह का डिलेमा हमारी बॉडी में हो सकता है। इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, निस्तब्धता कह सकते हैं। तो ये समस्या भी बढ़ सकती है अगर इस विटामिन की कमी हो जाती है तो। अगली विटामिन के बारे में बात करें तो उसको राइबोफ्लेविन कहा जाता है। इसको नॉर्मली विटामिन बी टू के नाम से भी जाना जाता है। इसके सोर्स क्या है, तो दूध है, पनीर है, लीवर है, मांस, अंडे, समृद्ध अनाज उत्पाद आदि हैं। मतलब समृद्ध अनाज उत्पाद का मतलब जो छिलके वाले अनाज हैं उनकी बात हो रही है, गेहूं हो गया या इस तरह की चीजें। इसके काम क्या है, तो ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के चयापचय के कई पहलू जैसे श्लेष्मा झिल्ली की अखंडता इत्यादि के लिए काम करता है। तो इनका चयापचय मतलब उनका पाचन है या एक एक जगह से दूसरी जगह उनका ट्रांसफर है, उनका रिस्टोरेशन है, इस तरह के काम करता है। श्लेष्मा झिल्ली की अखंडता के लिए भी ये काम करता है। अब कमी से क्या हो जाएगा भैया, जो जो काम हो रहे हैं वो काम करना बंद कर देगी बॉडी, और उसकी वजह से फिर समस्या हमको दिखेंगी। जैसे चाइलोसिस है, आपको नाम इनके याद रखने पड़ेंगे, सॉरी चेलोसिस, कोणीय स्टामाइटिस या कॉर्नियल वस्कुलराइजेशन, इस तरह की दिक्कत आएगी। मतलब कि बेरी बेरी एक टाइप से कह सकते हैं, आंखों की जो कॉर्निया है वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी, जिससे दृष्टि भ्रम हमारे बॉडी में उत्पन्न हो सकता है। आगे बात करें तो थायमीन या थियामीन विटामिन बी वन का नाम है, तो विटामिन बी का नाम याद रखिए। उसके साथ ही इसके सोर्स भी हमको याद होने चाहिए। क्वेश्चन पूछता है, इस वजह से हमको जानकारी इसकी होनी चाहिए। कई बार तमाम सारे क्वेश्चन आप देखेंगे विटामिनों में इसी तरह से पूछे जाते रहे हैं। तो साबुत अनाज मतलब वही छिलके वाला अनाज, मांस विशेष रूप से सुअर के मांस में और उसके जिगर में ये पाया जाता है। समृद्ध अनाज उत्पाद मेवों में, ड्राई फ्रूट्स में और फली जितने भी होते हैं बीन्स में और आलू में ये पाया जाता है। आलू के छिलके में, आलू का जो बीच वाला सफ़ेद पार्ट होता है वो होता है मंड का, तो उसमें तो सिर्फ कार्बोहाइड्रेट का और कुछ हो नहीं सकता, लेकिन जो छिलका होता है आलू का उसके छिलके में पाया जाता है। अब अभी रिसेंट टाइम में देखेंगे आलू के छिलके के उत्पाद भी काफ़ी सारे फेमस हो रहे हैं। अब इससे ये करता क्या, ये कार्बोहाइड्रेट, वसा, अमीनो एसिड, ग्लूकोज और अल्कोहल चयापचय में, मतलब उन चयापचय का मतलब हो गया यहाँ पर उनका पाचन करना, बॉडी उनको कैसे एब्जॉर्ब करती है वो, और बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट उसको किस तरह से यूज करते हैं ताकि उसका मैक्सिमम यूज हो पाए शरीर के अच्छे के लिए, अच्छे फंक्शनिंग के लिए, तो उस चीज को हम कहते हैं चयापचय। और ये क्या करता है, केंद्रीय और परिधीय तंत्रिका कोशिका का कार्य करता है और माइको सॉरी मायोकार्डियल फंक्शन करता है ये। तो पूरा जो हमारा नर्वस सिस्टम है उसकी फंक्शनिंग अच्छी तरीके से होती रहे, उसके लिए भी थायमीन काम करता है। इसकी कमी से क्या हो जाएगा, बेरी बेरी हो जाएगा, पर्दी और भैया आपकी हृदय विफलता की समस्या हो सकती है, या फिर वर्निक कोर्साकॉफ सिंड्रोम इसकी वजह से होने की संभावनाएं रहती है। आगे हम बात करेंगे विटामिन की। तो हमारे पास विटामिन है विटामिन ए, जिसको रेटिनॉल कहा जाता है, और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि विटामिन ए का जो सामान्य नाम है या इसका जो रासायनिक नाम है वो क्या है, तो इसको रेटिनॉल भी कहा जाता है। अब इसके स्रोत क्या हैं भाई, मछली का जिगर हो सकता है, जिगर का तेल, कॉड लीवर, कॉड मछली होती है एक स्पेशल टाइप की, उसके लीवर का ऑयल निकाला जाता है, उस ऑयल में इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। अंडे की जर्दी जो उसका येलोइश पार्ट होता है वो, या मक्खन हो गया, विटामिन ए फोर्टिफाइड डेयरी उत्पाद, बहुत सारे विटामिन उत्पादों में, सॉरी डेयरी उत्पादों में जैसे पनीर हो गया या दूध हो गया, उसमें विटामिन ए को मिक्स करके बेचा जा रहा है, ताकि जो, क्योंकि दृष्टि से रिलेटेड इसके ज़्यादातर काम होते हैं, तो इस, इस वजह से भारत में ये दृष्टि सुधार हो सके या जो उम्र के साथ साथ दृष्टि कम होती चली जाती है उसमें सुधार लाया जा सके, इसलिए डेयरी उत्पादों में, दूध से बनी हुई चीज़ों में भी अब विटामिन ए को फोर्टिफाइड करने का मतलब उस चीज़ को अलग से मिक्स किया जाना। किसी भी एक उत्पाद में जिस चीज़ की कमी है उसमें अगर उस चीज़ को बाहर से मिला दें तो उसको फोर्टिफाइड फोर्टिफाइडेशन की प्रक्रिया कहते हैं। और इसका क्या होता है, प्रो विटामिन कैरोटीनॉइड के रूप में ये कहाँ मिलेगा, हरी सब्जियों में मिलेगा। हरी और पीले रंग की सब्जियां हैं, गाजर हो गया, पीले और नारंगी फल हो गए, आम वगैरह, ये सब। आम इसका एक बहुत अच्छा सोर्स है, गाजर इसका बहुत अच्छा सोर्स है, तो इनमें ये पाया जाता है। काम क्या है इसका, रोडोप्सिन का निर्माण करता है। रोडोप्सिन क्या है, रोड्स इनको कहते हैं। हमने आज जब आंखों के बारे में फिजिक्स में हम पढ़ रहे थे तो रोड क्या होता है, रोड और कोन दो टाइप की कोशिकाएं होती हैं हमारी रेटिना में। कोन का काम होता है रंगों को पहचानना, रोड्स का काम होता है प्रकाश कितनी तीव्रता के साथ है, मतलब प्रकाश की चमक को आइडेंटिफाई करना। अगर ज़्यादा लाइट है तो ज़्यादा हमको वहाँ पे दिखेगा, कम लाइट है तो हमको वहाँ पे अंधेरे टाइप का फील होगा। तो ये क्या करता है, रोड के निर्माण में या उनकी प्रक्रिया को ये फंक्शनिंग करता है। अगर आंखों में रोड कम रहेंगी तो फिर जैसे ही अंधेरा होगा हमको दिखना बंद हो जाएगा। इस, इसी को क्या कहा जाता है, रतौंधी कहा जाता है। तो रेटिना में क्या करते हैं, ये एक वर्णक है, सॉरी उपकला की ये क्या करता है, उपकला हो हमारी जो ऊपर की जो स्किन है उसके नीचे वाला जो पार्ट है हमारी स्किन का, उसी को हम क्या कहते हैं, उपकला कहते हैं। तो उसकी अखंडता के लिए काम करता है और लाइसोसोम स्थिरता या ग्लाइकोप्रोटीन संश्लेषण का ये काम करता है। अगर ये ये कमी हो जाएगी तो ये जितने भी काम हो रहे हैं वो सभी कम हो जाएंगे। तो देखिए कमी से क्या हो रहा है, रतौंधी हो जाती है। मतलब अगर मान लीजिए रोड के निर्माण का काम कर रहा था जिसकी वजह से हमको प्रकाश को देखने में या किसी चीज़ को देखने में हेल्प मिलती है, अगर वही नहीं दिखेगा तो रतौंधी हो जाएगी। और रतौंधी ऐसा एक बीमारी है जिसमें जैसे ही सूर्य छिपता है दिखना बंद हो जाता है या बहुत कम हो जाता है। तो पहले तो ये बहुत ज़्यादा होता था, वजह पहले लालटेन वगैरह की लाइट हुआ करती थी, आजकल आर्टिफिशियल लाइट है तो उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन फिर भी एक सामान्य इंसान क्या है कि अगर थोड़ा थोड़ा अंधेरा सा भी है, सूरज अगर नहीं निकल रहा तो भी उसको थोड़ा थोड़ा दिखता रहेगा, लेकिन अगर रतौंधी से पीड़ित है तो उसको बिल्कुल ही दिखना बंद हो जाएगा, मुर्गे जैसी हालत हो जाएगी। सूर्य निकलेगा तो दिखना स्टार्ट और सूर्य छिपेगा तो दिखना बंद। इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, रतौंधी के नाम से जानते हैं। पेरी फोलिक्यूलर हो सकता है, हाइपर केराटोसिस हो सकता है। अगर मान लीजिए ज़्यादा विटामिन ए की आपूर्ति हो जाती है शरीर में तो भी एक समस्या हो, हो सकती है। जेरो फलाथिल्मिया हो सकता है। अब किस तरीके से छोटे बच्चों में रुग्णता हो सकती है, मृत्यु दर में वृद्धि हो सकती है, विषाक्तता जैसे सिर दर्द, त्वचा का छिलना, फट जाती है त्वचा, उस पर आपने वाइट वाइट कलर के रेसेस देखे होंगे, इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। या फिर हड्डी मोटी हो जाती हैं अननेसेसरी, इंट्राक्रेलिन और आपका उच्च रक्तचाप हो जाता है। इस तरह की समस्याएं विटामिन ए की कमी से या इसके ज़्यादा होने की वजह से पैदा हो जाती हैं बॉडी में। खास तौर से आपको याद रखना है, विटामिन ए की कमी से या रेटिनॉल की कमी से रतौंधी, ये खास तौर से पूछा गया क्वेश्चन है, तो उसको याद रखना है खास तौर से। आगे चलिए बात करेंगे हम विटामिन बी सिक्स। अभी बी सिक्स में क्या है, कई सारे दो तीन तरह की विटामिनों को रखा गया है, इसलिए विटामिन बी सिक्स समूह के नाम से इसको कहते हैं, जैसे पायरिडोनॉक्सिन या पायरिडोक्सल और या फिर पायरिडोक्साइमाइन। ये इस तरीके से दो तीन विटामिन हैं जिनको विटामिन बी सिक्स के नाम से भी जाना जाता है। इनके मुख्य सोर्स कहाँ है, क्या है, तो अंगों के मांस, ऑर्गन मीट है वो है, जैसे कि यकृत खासतौर से या किडनीज हैं, और साबुत अनाज, छिलके वाले अनाज हैं उनकी बात करेंगे, मछली है या फिर बीन्स जितनी भी फली वाली सब्जियां हैं और उनमें ये मुख्य रूप से पाया जाता है। इसके काम क्या है, तो ये नाइट्रोजन के चयापचय के कई पहलू, जैसे उदाहरण के लिए संक्रमण या पोर्फिरिन और हीम संश्लेषण, ट्रिप्टोफैन का नियमन के रूप में ये या उसके रूपांतरण में ये काम करता है। इसका एक और काम है न्यूक्लियस न्यूक्लिक एसिड का जैव संश्लेषण करने में, फैटी एसिड, लिपिड और अमीनो एसिड के चयापचय में उनका पाचन कैसे होगा, बॉडी में कैसे उनका यूटिलाइजेशन होगा, इस काम को ये निर्धारित करने में हेल्प करता है। और अगर इसमें कमी आ जाती है तो कमी की वजह से दौरे पड़ने लग जाते हैं, एनीमिया, खून की कमी हो जाती है, न्यूरोपैथी हो जाती है, मतलब हमारा नर्वस सिस्टम पूरी तरह से काम नहीं करता है, सेबोरहाइक हो जाता है, डर्मेटाइटिस हो जाता है, विषाक्तता अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, परिधीय न्यूरोपैथी इसकी वजह से हो जाती है। अगली विटामिन के हम बारे में बात करें तो विटामिन बी ट्वेल्व, इसको कोबालामिन कहते हैं और इसका जो सोर्स है मांस है, विशेष रूप से सुअर का मांस, अंग मांस और जिगर वगैरह, खासतौर से सब पोल्ट्री हैं जैसे बतख हो गया या मुर्गी हो गया, इस तरह की चीज़ें। और इनके अंडे हैं और छिलके वाले अनाज हैं, दूध है, दूध के उत्पाद हैं, फ्लेम, सीप और जैसे खाते हैं बहुत सारे लोग चाइनीज़ वगैरह, सीप, जापानीज सीप हो गया, केकड़े हो गया, वो सारे समुद्री उत्पादों में ये खूब मिलता है। और सामन जैसे मछली है एक, उसमें भी ये खूब मिलता है। काम क्या है इसके, लाल रक्त कोशिकाओं की ये परिपक्वता में हेल्प करता है, मतलब आरबीसी को बढ़ाता है, ब्लड के ये प्यूरिफिकेशन और उसके अच्छे प्रॉपर तरीके से काम करने में हेल्प करता है। तंत्रिका तंत्र के ये स्टेबिलिटी के लिए काम करता है, डीएनए संश्लेषण में हेल्प करता है और माइलिन संश्लेषण और मरम्मत में भी ये काम करता है। इसकी कमी से क्या हो जाएगा, मेगा लो ब्लास्टिक हो सकता है, एनीमिया हो सकता हो सकता है, तंत्रिका संबंधी कमी हो सकती है, जैसे भ्रम हो गया, पैरेस्टेसिया हो गया या गति भंग हो गया। कई बार आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के चलने में पैर आपस में टकराते हैं, प्रॉपर तरीके से पैर नहीं रखते हैं। ऐसे मान लीजिए जैसे एक शराबी है तो शराब पीने के बाद क्या हो जाता है, उसका दिमाग का कंट्रोल पैरों से हट जाता है तो वो लड़खड़ाते हुए चलता है। वैसी समस्या इसमें आने की संभावना बन जाती है। अगली विटामिन के बारे में बात करेंगे तो विटामिन सी है, इसका जो सामान्य नाम है वो एस्कॉर्बिक एसिड है। एस्कॉर्बिक एसिड जो स्रोत है इसके पाया किन किन में जाता है तो खट्टे फलों में ये मुख्य रूप से पाया जाता है। टमाटर हो गया, इसके अलावा आलू हो गया, ब्रोकली हो गया जो हरी वाली गोभी है, या स्ट्रॉबेरी हो गया, मीठी मिर्च हो गया, उनमें ये खूब पाया जाता है। मीठी मिर्च जैसे शिमला वगैरह की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। कोलेजन का निर्माण करता है, कामों की बात करें, हड्डी और रक्त वाहिकाओं को ये स्वस्थ रखने का भी काम करता है, हार्मोन और अमीनो एसिड के निर्माण और घाव भरने में भी ये हेल्प करता है। इसकी कमी से हो जाता है स्कर्वी। स्कर्वी में क्या होता है, रक्तस्राव होता है, दांत ढीले हो जाते हैं, मसूड़े की सूजन हो जाती है, मुंह से बदबू भी आती है, हड्डी संबंधी दो, दोष हो जाते हैं, मतलब हड्डी इससे कमजोर हो जाती है, दांत हिलने लग जाते हैं और आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि पायरिया या स्कर्वी इसकी वजह से हो जाता है, मुंह से बदबू आने लग जाती है। आगे हम बात करें, पहले विटामिन सी की हम बात करें तो विटामिन सी क्या है देखेंगे आप, खासतौर से समुद्री जितनी भी चीज़ें उनमें नहीं पाया जाता, ये ज़मीनी चीज़ों में पाया जाता है खासतौर से। इसलिए जब जहाज़ों पे जाते थे मछुआरे तो उनके खास तौर से स्कर्वी रोग हो जाया करता था। उनके जो दांत हैं आप देखेंगे, कैरेबियन सी वाली जो मूवीज़ हैं जितनी भी आप देखेंगे, उन मूवीज़ में भी ये दिखाया गया कि जो भी समुद्री डाकू या जो भी समुद्र में काम करने वाले लोग थे उनके दांतों के साथ खास तौर से प्रॉब्लम हो जाती थी। आप यूरोपियन कंटिनेंट में देखेंगे खास तौर से आप उनके दांतों को पाएंगे तो खास तौर से आपको पायरिया वगैरह से पीड़ित मिलेंगे। वजह उसकी यही रहती है कि विटामिन सी की थोड़ी सी कमी रहती है उधर। आगे हम बात करेंगे विटामिन डी के बारे में। इसको कोलेकैल्सीफेरॉल भी कहा जाता है और इसकी बात करें स्रोत के बारे में तो त्वचा का प्रत्यक्ष पराबैंगनी बी विकिरण फर्टिलाइज्ड डेयरी उत्पाद में ये मिलेगा और मछली के जिगर का तेल उसमें मिलेगा, वसायुक्त मछली और जिगर में ये मिलेगा। लेकिन इन सब के अलावा विटामिन डी को क्या करता है कि जब भी पराबैंगनी किरणें हमारी बॉडी पर पड़ती हैं, खासतौर से बी वाला, तो उसकी वजह से क्या होता है, आप इसको ऐसे मोटा मोटी समझें तो सूर्य के प्रकाश में हमारे खुद की स्किन, हमारी खुद की जो त्वचा है वो विटामिन डी का संश्लेषण करती है, जिसकी वजह से हमारा शरीर क्या है स्वस्थ रहता है। तो इसको विटामिन को अगर बाहर से ना लिया जाए तो भी हमारी बॉडी क्या करती है, बस कैल्शियम की मात्रा ठीक ठाक रहे हमारी बॉडी में तो हमारी बॉडी खुद से इसको बना लेती है, तो बाहर से इसकी कोई खास जरूरत नहीं पड़ती है। काम क्या है इसका भाई, कैल्शियम और फॉस्फेट का ये अवशोषण करता है, हड्डी का जो खनिजीकरण है और मरम्मत है उसको ये करता रहता है, कैल्शियम का ट्यूबुलर पुनर्अवशोषण करता है, इंसुलिन और थायराइड के फंक्शनिंग को ये प्रॉपर रखता है, प्रतिरक्षा फंक्शन में सुधार करता है और ऑटो इम्यून बीमारी का खतरा कम हो जाता है इसकी वजह से। अब कमी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, जो प्रॉपर काम चल रहे थे वही सब यहाँ पे गड़बड़ी के रूप में आएंगे, रिकेट्स हो जाता है।
रिकेट्स में क्या हो जाता है, कैल्शियम, भाई कैल्शियम की जो विटामिन डी है वो क्या कर रही थी, कैल्शियम के ऊपर फंक्शन था ना, विटामिन डी की कमी है इसका मतलब कैल्शियम का संश्लेषण बॉडी में कम हो गया, कैल्शियम कम हो जाएगा, कैल्शियम से बनती हैं हड्डियाँ, हड्डियाँ अगर प्रॉपर तरीके से नहीं बनेंगी तो जाहिर सी बात है हड्डियाँ क्या हो जाएंगी, पतली होकर टेढ़ी मेढ़ी हो जाएंगी, उन्हीं को क्या कहा जाता है, रिकेट्स कहा जाता है। और ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है, इसमें क्या होता है, जब प्रॉपर हड्डी डेवलप हो चुकी है, अब हड्डी टेढ़ी तो नहीं हुई, पतली तो नहीं हुई, लेकिन उसमें जगह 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 उसमें छेद हो गए, इस टाइप की बीमारी हो सकती है। विषाक्तता संबंधी क्या हो सकता है, इसको हाइपरकैल्सीमिया हो सकता है, अगर मान लीजिए इसकी मात्रा ज़्यादा बढ़ जाए तो हड्डियां बढ़ जाएंगी। हाइपरकैल्सीमिया में क्या हो जाएगा, जैसे आपने खली का बॉडी देखा होगा, अचानक से एकदम बहुत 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 विशाल का होगा, दानवाकार शरीर बन सकता है इसकी वजह से, और टेढ़े मेढ़े हड्डियां हो जाएंगी, जैसे आपने उनका मुंह देखा होगा तो थोड़ा टेढ़ा सा हो गया है, तो उस तरह की बीमारियां से हो सकती है। गुर्दे की विफलता की समस्या हो सकती है, भाई किडनी फेलियर हो सकता है, या मेटास्टैटिक कैल्सिफिकेशन हो सकता है, पथरी भी हो सकती है, ये सारी समस्याएं इसकी वजह से बन सकती हैं। बात करें विटामिन ई के बारे में, तो विटामिन ई क्या है, ये दो या तीन तरह की विटामिनों का है। टेकोफेरोल टाइप की जितने भी उत्पाद वो हैं, यौगिक हैं, कंपाउंड्स हैं, तो चाहे अल्फा हो, बीटा हो, गामा हो, या और भी तरह के जितने भी हैं, उन सबको मिलाकर के हम मिक्स रूप से क्या कहते हैं, विटामिन ई कहते हैं। इसका मुख्य स्रोत क्या है, तो वनस्पति तेल है और ड्राई फ्रूट हैं, मेवे हैं। काम क्या करता है ये, तो इंट्रासेलुलर एंटीऑक्सीडेंट का निर्माण करता है। इंट्रासेलुलर मतलब सभी कोशिकाओं के बीच में, और एंटीऑक्सीडेंट का मतलब होता है बीमारियों से बचाने वाली चीजों के डेवलपमेंट के लिए जिन मटेरियल्स का बेसिक रूप में यूज किया जाता है उन्हीं को क्या कहते हैं, एंटीऑक्सीडेंट कहते हैं। तो एंटीऑक्सीडेंट जितना बॉडी में ज्यादा रहेगा, रोगों से लड़ने की हमारी जो क्षमता है वो उतनी ही ज्यादा होगी। तो उस उन चीजों को संश्लेषित करता है। जैविक झिल्लियों में प्रयुक्त कणों की सफाई करने में, अब भाई अगर मान लीजिए जैविक झिल्ली में क्या है, जगह जगह पे छेद हैं, उन छेदों से ही तो डिसाइड होता है कि कौन सा पदार्थ कोशिका में एंटर करेगा, कौन सा पदार्थ नहीं करेगा। अगर मान लीजिए छेद रुक जाएंगे तो कोशिका की जो फंक्शनिंग है वो क्या हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी, हमारी कोशिका स्वस्थ नहीं रहेगी। एक बात बताइए, अगर कोशिका स्वस्थ नहीं रहेगी, किसी जमान कोई अगर मकान है बहुत ऊंचा, उसकी अगर नींव ही खोखली हो जाए या वो प्रॉपर तरीके से ना रहे, तो वैसी कंडीशन में पूरी इमारत ही गिर जाएगी या पूरी इमारत का फंक्शन जो है वो गड़बड़ हो जाएगा। तो वैसे ही हमारी अगर कोशिकाएं प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती हैं तो हमारा पूरा शरीर ही क्या हो जाएगा, गड़बड़ करने लगेगा। तो कमी का देख लेते हैं एक बार, ये प्रभाव क्या पड़ता है। तो भाई आरबीसी का ये क्या हो जाता है, होमोलिसिस रुक जाता है, तंत्रिका संबंधी कमी हो जाती है, और अगर मान लीजिए अधिकता हो जाए तो खून बहने की प्रवृत्ति रुक जाती है। विटामिन ई को आ, लिंग हार्मोन से भी जोड़ा जाता है, और इसकी कमी अगर हो जाती है बॉडी में तो अगली पीढ़ी को उत्पन्न करने की क्षमता, या इसको हम ये कह सकते हैं कि जो हम, आ, किसी भी इंसान की पुनरुत्पादन क्षमता होती है, या ये कहिए अगली पीढ़ी या बच्चों को जन्म देने की जो क्षमता है, आप सीधे सीधे नपुंसकता इसको मान सकते हैं। तो नपुंसकता इसके होने की, इसकी कमी से होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और गेहूँ की अगर जो आप देखेंगे, गेहूँ जब 10-12 दिन का होता है, पौधे के रूप में उग कर के आता है, कच्चा गेहूँ, छोटे-छोटे पौधे जब इतने बड़े-बड़े होते हैं, वो इसका सबसे बेस्ट सोर्स माना जाता है। विटामिन के की बात करें तो इसमें फाइलोकिनोन और मेनाक्विनोन, तो किनोन के जितने भी हैं वो समूह सारा का सारा क्या कहलाता है, विटामिन के कहलाता है। इसके सोर्स क्या है, हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, विशेष रूप से कोलाड, पालक और सलाद या साग जितने जैसे बथुआ वगैरह है, ये सारी चीज़ें। सोयाबीन है, वनस्पति तेल है, नवजात अवधि के बाद जठरान, जठर तंत्र संबंधी वो बैक्टीरिया उसमें डेवलप हो जाते हैं, तो जठर से संबंधित बीमारियां भी इसकी वजह से हो सकती हैं। प्रोथ्रोम्बिन और अन्य, अन्य जो जमावट कारक हैं उनको ये एक तो करता है, काम करता है, और हड्डी प्रोटीन का निर्माण करता है ये। अब इसकी कमी से क्या हो जाता है, प्रोथ्रोम्बिन और अन्य कारकों की कमी के कारण रक्तस्राव या ऑस्टियोपेनिया हो जाता है। अब एक्चुअली इसका काम क्या है, तो हमारी जो बॉडी है उसमें आरबीसी पाया जाता है हमारे शरीर में। अगर हम रक्त की बात करें तो आगे हम पढ़ेंगे भी, रक्त में आरबीसी पाया जाता है, डब्ल्यूबीसी पाया जाता है, और उसके साथ साथ में पाया जाता है इसमें टी सेल्स जिनको कहते हैं या जिनको प्लेटलेट्स कहते हैं। प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। प्लेटलेट्स का जो मुख्य काम है वो ये है कि वो विटामिन के के साथ रिएक्शन करके अलग-अलग टुकड़े टाइप के रहते हैं, छोटे छोटे छोटे, जैसे मान लीजिए ऊन के छोटे छोटे टुकड़े हैं, अगर आप उसको एक मशीन के थ्रू निकाल देते हैं तो उनका क्या बन जाता है, एक रेशा बन के तैयार हो जाता है, एक धागा बन के तैयार हो जाता है। और ये धागे क्या होते हैं, कुछ धागे इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं, कुछ इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं, तो एक जाल टाइप का बन जाता है। और जो आरबीसी की जो कोशिकाएं होती हैं वो इस जाल, जितना जाल का छेद है उससे बड़ी-बड़ी होती हैं, मोटी-मोटी होती हैं। अगर किसी जाल में आप इस तरीके से बहाओगे और वो बॉल टाइप की चीज़ ज़्यादा बड़ी है तो वो जाल में क्या हो जाएगी, रुकती चली जाएगी। तो हमारी बॉडी से जो खून बह रहा होता है ये एक जाल बना देती है और उसकी वजह से खून लगातार उस जाल में फंसता चला जाता है और धीरे-धीरे खून सूख जाता है और वो वहां से फिर खून का बहना बंद हो जाता है। तो ये खून के बहने को रोकता है। और अगर किसी में ये नहीं रहेगा, विटामिन बी के की कमी हो, सॉरी विटामिन के की कमी हो जाएगी, तो वैसी कंडीशन में खून लगातार बहता रहेगा और उसकी वजह से समस्या उसकी बॉडी में आना स्टार्ट हो जाएगी। अगली हम बात करेंगे प्रोटीन के बारे में। अगर हम बात करें तो प्रोटीन एक्चुअली है क्या? प्रोटीन शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वो बर्जेलियस ने किया था, जे बर्जेलियस ने किया था। यह एक जटिल कार्बनिक यौगिक है जो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बने होते हैं। मेन जो अमीनो एसिड्स हैं उनकी नंबर क्या है, 20 है। हालांकि ये डाटा याद रखने की कोई बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है। मानव शरीर का लगभग 15% भाग प्रोटीन से ही निर्मित होता है, बाकी आप जानते हैं अधिकतर भाग पानी से निर्मित होता है। और सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन आवश्यक रूप से मिलेगा, आपको यह भी ध्यान रखना है। ऊर्जा उत्पादन एवं शरीर की मरम्मत दोनों कार्यों के लिए प्रोटीन उत्तरदायी होता है, लेकिन ऊर्जा का उत्पादन आपको या, याद रखना पड़ेगा, ये बहुत रेयर केस में ऐसा बॉडी में होता है। अगर ऊर्जा उत्पादन प्रोटीन से होने लग जाएगा तो उस कंडीशन में बॉडी में डिहाइड्रेशन की कंडीशन बन जाती है, और डिहाइड्रेशन की कंडीशन का मतलब बॉडी में हमारी में पानी की कमी होने लग जाती है और उससे डेथ भी होने का चांस बन जाता है। जैसे अब अगर हम अरेंज करना चाहें तो कार्बोहाइड्रेट से हमको सबसे ज्यादा ऊर्जा मिलती है, प्राइमरी सोर्स कार्बोहाइड्रेट होता है बॉडी में। उसके बाद वसा, अगर मान लीजिए कार्बोहाइड्रेट की भी कमी हो गई तो फिर वसा को शरीर पचाएगा, वसा की भी अगर कमी होगी तो प्रोटीन को पचाएगा। अब आपको यह पता है कि प्रोटीन से हमारी कोशिकाएं बनी होती हैं, तो अगर प्रोटीन का पाचन हो रहा है इसका मतलब शरीर डैमेज होने लग जाएगा और इंसान की डेथ होने की पॉसिबिलिटी बहुत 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 ज्यादा हो जाएगी। तो ये सबसे एंड में हमारी बॉडी इसको यूज करती है जब और कोई चारा शरीर के पास नहीं रहता है। आगे हम बात करें तो कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो सोयाबीन में प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है, मूंगफली में प्रोटीन, वसा और शर्करा तीनों पाई जाती है। मूंगफली देखेंगे तो खाने में भी वो थोड़ी मीठी होती है, मिठास जहाँ भी है वहाँ पे सामान्य तौर से कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, तेल भी उसमें ठीक ठाक निकलता है। बाल किसके बने होते हैं? तो कैरेटिन के बने होते हैं, और ये कैरेटिन क्या होता है? प्रोटीन होती है। दूध में कैसीन नामक एक प्रोटीन उपस्थित रहती है जिसके कारण दूध कैसा होता है? सफेद रंग। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया कि भाई दूध का सफेद रंग किसकी वजह से होता है। गाय का दूध है वो हल्का सा पीला रहता है, वजह उसकी ये होती है कि उसमें कैरोटीन उपस्थित रहती है, जो गाजर वाली जो आ, वो उसकी वजह से गा, गाजर वाली जो हमारी विटामिन है उसकी वजह से। ये भी एक तरह का क्या है, प्रोटीन ही है। विटामिन और प्रोटीन का एक तरीके से आप इसको मिश्रण टाइप का कह सकते हैं। एग्जैक्ट ये प्रोटीन भी नहीं है, एग्जैक्ट ये विटामिन भी नहीं है। और दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला जो एंजाइम है उसका नाम रेनिन होता है। सामान्य क्रियाशील महिला के लिए, अब ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछा जा चुका है। और इसकी मात्रा जो दैनिक है उसको कितनी चाहिए? 45 से 46 ग्राम उसको आवश्यकता पड़ती है। लेकिन अगर कोई माँ दूध पिला रही है तो वैसी कंडीशन में उसको अपने लिए प्लस दूध में भी बहुत सारी प्रोटीन जाती है माँ के दूध में, क्योंकि माँ का जो दूध होता है बच्चे के लिए वो संपूर्ण आहार का काम करता है। संपूर्ण आहार मतलब छह महीने तक बच्चे को माँ के दूध के अलावा और कोई चीज देने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। इस तरह का कंप्लीट आहार है। तो कंप्लीट आहार होने का मतलब उसमें विटामिन्स भी होंगी, प्रोटीन्स भी होंगी, वसा भी होगी, उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होगा, हर चीज होती है। तो इस वजह से उस माँ को अलग से फिर क्या होना चाहिए, जैसे मान लीजिए एक सामान्य को तो चाहिए 45, उसको पैंसठ चाहिए और 20 से 22 ग्राम प्रोटीन की एक्स्ट्रा जरूरत पड़ती है। तो पैंसठ से 70 ग्राम एक दूध पिलाने वाली औरत को इसकी आवश्यकता पड़ती है। मानव शरीर के 50 से 75 प्रतिशत ऊर्जा की आपूर्ति कार्बोहाइड्रेट के द्वारा होती है। हमने अभी इस चीज को देखा था कि कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा ऊर्जा प्रदान करता है। और आगे हम देखेंगे गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, आलू, शकरकंद, ये क्या है? कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोत होते हैं। कार्बोहाइड्रेट के बारे में हम ऑलरेडी पिछले क्लासेस में पढ़ चुके हैं कार्बोहाइड्रेट, और आगे भी यहाँ पे छोटा शॉर्ट में देख लेंगे। बात करें हम वसा की, तो वसा क्या है? असंतृप्त वसा वनस्पति और मछली से प्राप्त होती है। असंतृप्त वसा समझ गए, जिसमें हाइड्रोजन के अलावा कार्बन कार्बन के बीच में या तो दो या तीन बंध पाए जाते हैं, डबल या ट्रिपल बॉन्ड। कार्बन कार्बन के बीच में या तो इस तरह की बॉन्डिंग हो या कार्बन कार्बन के बीच में इस तरह की बॉन्डिंग हो, तो इसको हम कहते हैं असंतृप्त वसा। इसको आप ऐसे मान सकते हैं कि ये तेल इनको कह सकते हैं आप असंतृप्त वसाओं को।
और इनको कहते हैं, संतृप्त वसाओं को कहते हैं घी। तो घी नॉर्मली क्या होता है, सामान्य तौर पर नारियल से प्राप्त होता है, ताड़ हो गया, या फिर जो जंतुओं से प्राप्त होता है उसको हम घी कहते हैं। इसमें कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड पाया जाता है। एक वयस्क व्यक्ति को लगभग 20 से 30 प्रतिशत ऊर्जा वसा से प्राप्त होती है। न्यूक्लिक अम्ल की बात करें, न्यूक्लिक अम्ल वो हैं जिनकी वजह से हमारे डीएनए और आरएनए बनते हैं, उनको हम न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। तो ये क्रोमेटिन धागे का निर्माण करता है। क्रोमेटिन धागा समझ गए आप, इससे आगे चल के क्या होगा, डीएनए का या कहिए कि हमारे जो गुणसूत्र हैं उनका निर्माण होना है। प्रोटीन का संश्लेषण एवं नियंत्रण करता है, बिल्कुल, क्योंकि आरएनए से प्रोटीन बनती है ना, आरएनए बनाता है और उसको नियमन करने का काम करता है, और डीएनए वो एक कॉपी होती है जिसमें प्रोटीन बनाने की विधि लिखी होती है। आनुवंशिक गुणों का पीढ़ी दर पीढ़ी संवहन भी करता है। तो न्यूक्लिक अम्ल मतलब डीएनए और आरएनए की बात यहाँ पे हो रही है। अगला जो कंपोनेंट है हमारे न्यूट्रिएंट्स के लिए वो क्या है, जल है। तो हमारे शरीर के भार का लगभग 60 से 70 प्रतिशत भाग किससे बनता है, जल से बनता है। दूसरे नंबर पर प्रोटीन आता है। आगे हम कार्बोहाइड्रेट की बात कर लेते हैं तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एक अनुपात दो अनुपात एक में जब ये मिल जाते हैं तीनों कंपोनेंट, तो उसकी वजह से कार्बोहाइड्रेट मिलता है। ये कार्बनिक पदार्थ कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं और शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता की, अच्छा ये अभी हमने पढ़ ही लिया था कि पचहत्तर परसेंट तक जो आपूर्ति है वो इन्हीं पदार्थों के द्वारा की जाती है। एक ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से चार दशमलव दो किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त हो सकती है। ठीक है, चलिए अब इसी के साथ यहाँ इसको विराम देते हैं। अगर आप IAS या UPPCS, BPSC, UKPSC या फिर आरओ आरओ के संबंध में किसी भी तरह की कोई और भी फर्दर अध्ययन करना चाहते हैं और लगातार आप उस फील्ड में लगे हुए हैं तो Notebook IAS को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपको कोई समस्या आ रही है इन टॉपिकों से रिलेटेड या किसी और फील्ड में तैयारी से संबंधित कोई समस्या आ रही है तो हमारे ये जो नंबर दिए हुए हैं इन पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।